Hello friends, Vishal's cooking में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ cheesecake की रेसिपी। तो इस cheesecake को हम बिना अंडे और बिना क्रीम चीज़ के बनाकर तैयार करेंगे। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। तो cheesecake बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिए हैं दो गुड डे बिस्कुट के पैकेट। ये दस वाले बिस्कुट हैं। तो यहाँ पे मैंने दो पैकेट लिए हैं। इन बिस्कुट को हम बाउल में डाल लेते हैं। अब इन बिस्कुट को हम दो से तीन टुकड़ों में तोड़ लेंगे। तो सभी बिस्कुटों को मैंने इस तरह तोड़ लिया है। अब यहाँ पे लिया है मैंने एक मिक्सिंग जार। तो मिक्सिंग जार में हम इन बिस्कुट के टुकड़ों को डाल देंगे और इसको हम बंद करके इसका एकदम पतला यानी एकदम बारीक से पीस लेंगे। तो बिस्कुट्स को हमने एकदम बारीक पीस लिया है, आप देख सकते हैं। अब इस बिस्कुट के मिक्सर को मैं डाल दूंगा किसी बाउल में। अब इसको मैं अच्छा से मिक्स कर दूंगा, यानी हल्का सा इसे चला दूंगा। अब इसमें डाल दूंगा मैं लगभग दो टेबल स्पून के करीब melted ghee. आप चाहें तो melted butter का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इस सभी को मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगा। तो इन सभी को मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब यहाँ पे लिए है मैंने Non Stick Can Tin. तो इसका जो बेस है वो रिमूव हो जाता है, यानी इसका बेस जो है नीचे का ये हट जाता है, आप देख सकते हैं इस तरह। तो आपको ये ऑनलाइन या फिर मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो अभी केक का हमने मिक्सर बनाया था, इसको हम केक टिन के अंदर डाल देंगे। अब इसको मैं चम्मच से चारों तरफ अच्छे से फैला दूंगा। इसको चारों तरफ से बराबर करने के लिए यहाँ पे मैं एक गिलास ले रहा हूँ, जिसका बैक साइड से हम इसको चारों तरफ से बराबर कर देंगे। तो आप देख सकते हैं इसको हमने अच्छे से बराबर कर दिया है। हमारा केक टिन वो अब रेडी है। अब इसके किनारों पर मैं लगा दूंगा हल्का सा घी, क्योंकि इसके ऊपर हमें लगाना है बेकिंग पेपर। तो इसके ऊपर घी लगा के हम इसको बेकिंग पेपर को अच्छे से चिपका देंगे। आप चाहें तो यहाँ butter पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो बेकिंग पेपर को मैंने केक टिन के किनारों पर अच्छे से चिपका दिया है। तो हमारा केक टिन एकदम रेडी है। इसको हम साइड में रख देते हैं। तो अब एक बाउल में मैं डालूंगा थ्री फोर्थ cup hung curd, यानी दही का चक्का जो होता है। अब इसमें डालूंगा मैं हाफ कप शुगर यानी चीनी। तो ये बारीक वाली चीनी है। तो इसको मैं अच्छे से विस्क कर दूंगा, यानी इसे अच्छे से विस्कर से मिक्स कर दूंगा जब तक इसकी कंसिस्टेंसी जो है क्रीमी ना हो जाए।
तो इसको मैंने तीन से चार मिनट तक अच्छी तरह लगातार विस्क कर लिया है। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी एकदम क्रीमी हो चुकी है। तो इसको भी हम साइड में रख देंगे अब। तो अब एक बाउल में मैं डालूँगा एक cup whipping cream. अब इस whipping cream को हम अच्छे से व्हिप कर लेंगे जब तक कि एकदम फुली फुली एकदम क्रीमी ना हो जाए, जैसा कि हम केक पर लगाते हैं। तो हमारी क्रीम जो है वो व्हिप हो चुकी है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। बस इसी कंसिस्टेंसी तक हमें इसे व्हिप करना है। तो यहाँ पे एक बाउल में मैं डालूँगा दो टीस्पून gelatin. अब इसमें डालूँगा मैं लगभग तीन टेबल स्पून के करीब गर्म पानी। ये हल्का गर्म पानी है। अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगा। तो इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दिया। अब इसको हम साइड में रख देंगे थोड़ी देर के लिए। तो अब जो हमने whipping cream को व्हिप किया था उसके अंदर हम डाल देंगे हमारा hund curd का मिक्सचर, यानी जो दही का हमने मिक्सचर बनाया था वो हम इसमें डाल देंगे। अब इसमें डाल दूँगा मैं एक टीस्पून वनीला एसेंस। तो अब इन सभी को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगा। तो इन सभी को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसको मैं स्पैचुला से होल्ड कर लूँगा या फिर इसके किनारों को जो क्रीम लगी हुई है वो हटा लूँगा। तो हमारा जो gelatin है वो भी रेडी हो चुका है। इसको मैंने लगभग तीन से चार सेकंड के लिए गैस पर गर्म कर लिया था और ये एकदम पतला हो गया, आप देख सकते हैं। इसको हम अच्छे से ठंडा कर लेंगे। इस gelatin के मिक्सर को मैं डाल दूँगा क्रीम के मिक्सर में। तो इसको हम फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसको भी हमने अच्छे से व्हिप कर लिया है। हमारा जो ची, क्रीम चीज़ का जो मिक्सर है, यानी कि जो हमारा cheesecake का मिक्सर है वो रेडी हो चुका है। तो इस cheesecake के मिक्सर को हम डाल देंगे केक टिन में। तो दोस्तों cheesecake की जो फिलिंग का मिक्सर था उसको हमने केक टिन में डाल दिया है। अब इसको मैं स्पैचुला से अच्छे से फैला लूँगा और इसको मैं दो से तीन बार टैप कर दूँगा ताकि इसमें एयर बबल्स ना रहें। और यहाँ पे मैंने लिया है आइसिंग स्पैचुला, तो इसको हम इसका यूज़ करते हुए हम इसको अच्छे से स्मूथ कर लेंगे, यानी चारों तरफ हम इसे बराबर कर लेंगे। तो इसको मैंने चारों तरफ से अच्छे से स्मूथ कर लिया है। अब इसको हम रेफ्रिजरेटर में रख देंगे लगभग चार से पाँच घंटे के लिए।
तो चार से पाँच घंटे हो गए हैं, इसको हमने रेफ्रिजरेटर यानी फ्रिज से बाहर निकाल लिया है। अब इसको हम इस तरह खोल लेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था, इसका जो बेस है वो रिमूव हो जाता है, तो इसी तरह हम इसको रिमूव कर लेंगे। अब इस cheesecake को मैं ट्रांसफ़र कर दूंगा केक बोर्ड पर। तो इसका जो बेकिंग पेपर हमने लगाया था इसको भी हम हटा लेंगे। तो इसका बेकिंग पेपर भी हमने हटा लिया है। अब इसके ऊपर डाल दूंगा मैं melted chocolate, यानी दूध और चॉकलेट को मैंने अच्छे से मेल्ट कर लिया था और इसको एकदम ठंडा कर लिया था। अब इसको हम स्पैचुला से अच्छे से फैला देंगे। तो चॉकलेट को मैंने इस पर फैला दिया है। अब एक डब्बे में यानी कि इस बोतल में मैंने चॉकलेट को भर लिया है। आप चाहे तो पाइपिंग बैग का भी यूज़ कर सकते हैं। इससे हम इसके किनारों पर अच्छे से डिज़ाइन बना देंगे। तो इसके किनारों पर मैंने अच्छे से डिज़ाइन बना दिया है। तो हमारा cheesecake है वो एकदम रेडी हो चुका है। तो अब मैं आपको इसको कट करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से कट हो रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा cheesecake है वो रेडी हो चुका है। दोस्तों अगर आपको वीडियो या रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।